देश में कई जानेवाने बॉलिवुड सलब्स के बाद बॉलिवुड आक्टर रंधीर कपूर कोरोना की चपेट में आ गए हैं। कोई बात नहीं है। जानकारी के अनुसार E-Times को अपना हेल्थ अपडेट देते हुए, रंधीर कपूर ने बताया कि उन्हें आगे के कुछ टेस्ट के लिए ICO में शिफ्ट कर दिया गया है, हाला कि मैं ठीक महसूस कर रहा हूं और चिंता करने की कोई बात नहीं। शोमैन राज कपूर के सबसे बड़े बेटे रंधीर कपूर ने बताया कि वो अपने सबी स्टाफ मेंबर्स को उसी अस्पताल में भरती करवा कर इलाज करा रही है। रंधीर कपूर ने इस बात की भी जानकारी दी कि करीना और करिश्मा कपूर ने भी कोविट टेस्क करवाया था और उनके रिपोर्ट नेगेटिव आई है, फिलहार, पूरा परिवार, घर पर ही कॉरिंटीन है। आपको बता दे, 15 फरवरे 1947 को जन में रंधीर कपूर ने फिल्म श्री 420 में बतोर चाइल्ड आर्टिस्ट फिल्मी दुनिया में कदम रखा था। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में अभी ने किया और फिल्मेकर के तोर पर अपनी पहचान बनाई। रंधीर कपूर की एहम फिल्मों में कल आज और कल जवानी दिवानी, रामपूर का लक्ष्मन और चाचा भतीजाश शामिल है। वही भारत में करोना का कहर बढ़ता जा रहा है। महराश्ट में अभी तक कुल 66,985 लोगों की मौत हुई है। मुंबाई में गुर्वार को 82 मरीजों की मौत हो गई, मुंबाई में अभी तक कुरोना से 13,036 लोग अपनी जान गवा चुके है। इस वीडियो में फिल हाल इतना ही, अगर आपके कोई भी सुझाब या प्रश्न हो, हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताईएगा। साथ ही देश-विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए लोगमत हिंदी के यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें। अगर आप इवीडियो फेस्बुक में देख रहे हैं, तो हमारे फेस्बुक पेज को फॉलो करें।